सब्सक्राइब कीजिए Proactive Technical को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं Proactive Technical के एकदम फ्रेश कमाल वीडियो में और लेकर आऊं आप सभी के लिए Proactive News, जो कि हमारी सीरीज है जिसके अंदर हम बात करते हैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट्स को लेकर के। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं हम अपनी पहली Proactive News से, जो कि निकल के सामने आ रही है रियलमी की तरफ से। और रियलमी ने आज इंडिया के अंदर लॉन्च कर दिया अपने दो नए स्मार्टफोन, जो कि हमें उनकी नार्जो सीरीज के अंदर देखने को मिल रहे हैं, Realme Narzo 10 और साथ ही में Realme Narzo 10A। साथ ही में अगर बात करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन के प्राइसिंग की, तो Narzo 10A हमें देखने को मिल रहा है 8499 रुपीज़ की शुरुआती कीमत से, यानी कि 8,500 रुपये की शुरुआती कीमत से। साथ ही में अगर हम बात करते हैं Realme Narzo 10 की, तो ये हमें 12,000 की शुरुआती कीमत से देखने को मिल रहा है। और अगर बात करते हैं इन दोनों के अंदर ही प्रोसेसर की, तो Realme Narzo 10A के अंदर हमें MediaTek की तरफ से आने वाला MediaTek Helio G70 देखने को मिल रहा है। साथ ही में अगर हम बात करते हैं Narzo 10 की, तो इसके अंदर हमें MediaTek Helio G80 देखने को मिल रहा है। ये दोनों ही हमें MediaTek की G lineup की तरफ से देखने को मिलते हैं, यानी कि गेमिंग लाइनअप की तरफ से देखने को मिलते हैं, जो कि गेमिंग सेंट्रिक प्रोसेसर है। साथ ही में दोनों के अंदर ही हमें 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल रही है। हालांकि Realme 10A के अंदर हमें 3 कैमरा देखने को मिल रहे हैं पीछे की तरफ और एक रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा Realme 10 के अंदर हमें देखने को मिल रहे हैं क्वाड कैमरा सेटअप 48 मेगापिक्सल के प्राइमरी कैमरा के साथ में, और साथ ही में 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल रहा है। और अगर हम बात करते हैं इन दोनों ही स्मार्टफोन्स की फर्स्ट सेल की, तो Realme 10A हमें देखने को मिलेगा 22 मई को 12 नून। और साथ ही में अगर हम बात करते हैं Realme 10 की, तो ये हमें देखने को मिलेगा 10 मई को। और इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं अपनी अगली Proactive News की तरफ, जो कि निकल के सामने आ रही है क्वालकॉम की तरफ से। और क्वालकॉम की तरफ से हमें एक नया प्रोसेसर देखने को मिल रहा है, जो कि है क्वालकॉम Snapdragon 768G, जो कि एक सक्सेसर है 765G का। और इसके अंदर हमें 765G के मुकाबले जो ग्राफिक परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। साथ ही में बहुत सारे CPU changes भी हमें देखने को मिल रहे हैं। और ये भी प्रोसेसर सपोर्ट करता है 5G को, यानी कि हमें ये एक 5G chipset देखने को मिलता है। और इसके अलावा जो क्लॉक स्पीड है वो हमें 2.8 गीगाहर्ट्ज़ तक देखने को मिल रही है, जो कि हमें 765G के अंदर सिर्फ 2.4 गीगाहर्ट्ज़ देखने को मिल रही थी। और इसी के साथ में हमें पहला स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है Redmi K30 5G Racing Edition, यानी कि इसी Redmi K30 5G Racing Edition के अंदर हमें यही नया Qualcomm Snapdragon 768G SoC 5G processor देखने को मिल रहा है। और इसी के साथ में आगे बढ़ते हो अपनी अगली Proactive News की तरफ, जो कि निकल के सामने आ रही है एप्पल की तरफ से। और एप्पल की तरफ से लॉन्च होने वाले ओवर the ear headphones हमें देखने को मिलेंगे। साथ ही में अगर हम रिपोर्ट्स की मानते हैं तो उनसे हमें पता लगता है जो नाम होने वाला है इन्हीं ओवर the ear headphones का, वो हमें एप्पल की तरफ से Airpods Studio देखने को मिलेगा। साथ ही में अगर हम बात करते हैं इसकी कीमत की, तो ये हमें करीब 349 US dollars देखने को मिल सकती है।
और अगर हम इसे कन्वर्ट करते हैं इंडियन करेंसी के अंदर तो ये हमें करीब 25,000 इंडियन रुपीस देखने को मिलेगी। और इसी के साथ में आगे बढ़ते हुए अपनी अगली Proactive News की तरफ, जो कि निकल के सामने आ रही है iQOO की तरफ से। और iQOO की तरफ से हमें उनका अपकमिंग स्मार्टफोन iQOO Z1 5G देखने को मिलेगा। और ये हमें देखने को मिलेगा MediaTek की तरफ से रिसेंटली लॉन्च हुए प्रोसेसर के साथ में, जो कि है MediaTek Dimensity series का MediaTek Dimensity 1000 plus 5G processor. साथ ही में अगर हम बात करते हैं इसी की लॉन्च डेट की, तो ये हमें 19 मई को देखने को मिलेगा चाइना के अंदर। और अगर हम बात करते हैं इसी स्मार्टफोन की कुछ खास स्पेसिफिकेशंस की, जो कि काफी हाईलाइटेड है, तो अगर हम बात करते हैं फास्ट चार्जिंग की, तो इसके अंदर हमें 44 वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलेगी। साथ ही में 144 हर्ट्ज की डिस्प्ले रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगी। और इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं अपनी अगली Proactive News की तरफ, जो कि निकल के सामने आ रही है iPhone 12 Pro की कुछ लीक्स को लेकर के। और इन्हीं लीक से हमें पता लगता है कि iPhone 12 series का जो प्रो वेरिएंट होने वाला है उसके अंदर हमें देखने को मिलेगा 120 हर्ट्ज डिस्प्ले रिफ्रेश रेट, जिसको एप्पल कहने वाला है 120 हर्ट्ज Pro Motion Display. साथ ही में अगर हम बात करते हैं इसी iPhone 12 Pro की कुछ और अपग्रेड्स की, तो इसके अंदर हमें फेस आईडी के अंदर और भी बदलाव देखने को मिलेंगे। जो फेस आईडी होने वाली है उसके अंदर हमें वाइड व्यू देखने को मिलेगा, यानी कि वाइड एंगल व्यूइंग एक्सपीरियंस भी देखने को मिलेगा। और साथ ही में इसी iPhone 12 Pro के अंदर हमें देखने को मिलेगा 3 टाइम्स ऑप्टिकल जूम। और अगर बात करते हैं कैमरा सेटअप की, तो इसके अंदर हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेंगे पीछे की तरफ, साथ ही में एक लिडार सेंसर भी हमें देखने को मिलेगा। और अगर आप इसी लिडार सेंसर के बारे में और जानना चाहते हो तो आपको यहाँ पर आई बटन में एक वीडियो मिल जाएगी, जो कि आप इजीली देख सकते हो। और इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं अपनी अगली Proactive News की तरफ, जो कि निकल के सामने आ रही है ऊबर की तरफ से। और ऊबर एक नई टेक्नोलॉजी का यूज करने वाला है अपने ड्राइवर्स की सेफ्टी को लेकर के और साथ ही में अपने कंज्यूमर्स की सेफ्टी को लेकर के। और अगर हम बात करते हैं इसी नई टेक्नोलॉजी की, तो ये हमें एक सेल्फी टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी और इसकी मदद से ऊबर ये एनालाइज करने वाला है कि क्या ड्राइवर ने मास्क लगाया हुआ है या नहीं। और इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं अपनी अगली Proactive News की तरफ, जो कि निकल के सामने आ रही है स्पॉटिफाई की तरफ से। और स्पॉटिफाई ने पार्टनरशिप की है Saregama के साथ में इंडिया के अंदर नई म्यूजिक लाइब्रेरी को लॉन्च करने के लिए, यानी कि स्पॉटिफाई के अंदर अब से हमें नए इंडियन म्यूजिक देखने को मिलेंगे और साथ ही में नई म्यूजिक लाइब्रेरी का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में आगे बढ़ते हो अपनी अगली Proactive News की तरफ, जो कि निकल के सामने आ रही है Redmi Note 9 Pro Max की फर्स्ट सेल को लेकर के। और ये हमें देखने को मिलेगी कल, यानी कि 12th of May को। साथ ही में अगर हम बात करते हैं इसी की कुछ स्पेसिफिकेशंस की, तो इस स्मार्टफोन के अंदर हमें 33 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है और जो बैटरी है वो हमें 5020 mAh की देखने को मिलती है। साथ ही में इसके अंदर हमें नेविक सपोर्ट भी देखने को मिलता है। और अगर हम बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो इसके अंदर हमें क्वालकॉम की तरफ से क्वालकॉम Snapdragon 720G processor देखने को मिलता है। साथ ही में अगर हम बात करते हैं इसी के कैमरा की, तो इसके अंदर हमें 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप के साथ में रियर कैमरास देखने को मिलते हैं। साथ ही में जो फ्रंट कैमरा है वो हमें 32 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। इसके अलावा हमें Poco F2 Pro का भी ग्लोबल लॉन्च देखने को मिलेगा 12th of May को। तो आज की Proactive News में इतना ही। मुझे उम्मीद है दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड आपका कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें।
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में दबा दीजिए बेल आइकन को, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेकर के आता रहता हूँ।